हाय एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। और हमने साइंस के अंदर दो लेक्चर ले लिए हैं स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा लेक्चर है स्टूडेंट्स, लेक्चर नंबर थ्री, इसमें हम लोग आपके सामने बात करने जा रहे हैं आज के लेक्चर में आगे के जो हमारे नोट्स हैं उसके बारे में। अब तक हमने पढ़ाई कर ली है, कुछ नोट्स बना लिए हैं इस चैप्टर के, चैप्टर नंबर सिक्स के। तो स्टूडेंट्स आपके लिए एक ही बात कहना चाहूँगा मैं कि प्लीज़ स्टडी कीजिए, जो रोज़ पढ़ाया जा रहा है उसको रोज़ याद कर लीजिए ताकि आपके ऊपर बर्डन नहीं आए। आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा नोट्स बनते जा रहे हैं, तो यस स्टूडेंट्स नोट्स तो बनेंगे साहब, आपके चैप्टर हैं तो बनेंगे, लेकिन उसका फ़ायदा यही है, मतलब उसका फ़ायदा आपको तभी मिल सकता है जब आप उसको याद करेंगे, सीधी सी बात है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट करे हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है पहला, उसका नाम है slow and fast reaction. Student समझिए स्लो एंड fast reaction क्या होती है। देखिए पहले समझिए, स्लो का मतलब होता है धीरे और फास्ट का मतलब होता है तेज। ऐसी रिएक्शन स्टूडेंट्स जिसके अंदर अगर कोई मेरे पास में रिएक्टेंट्स है ए प्लस बी, फटाफट से रिएक्ट करके नया एलिमेंट बना दे सिक्स सी और डी। इन्होंने फटाफट कर लिया, फास्टली इन्होंने रिएक्शन कर ली और फटाफट से प्रोडक्ट बना दिया, तो ऐसी रिएक्शन होती है fast reaction. ऐसी जो रिएक्शन होती है ये सेकंड्स में कंप्लीट हो जाती है स्टूडेंट्स, सेकंड्स में, मतलब कि फटाफट, है ना। और स्टूडेंट्स फिर आता है स्लो रिएक्शन। स्लो रिएक्शंस वो रिएक्शंस होती है स्टूडेंट्स जैसे कि आपने दो रिएक्टेंट्स लिए और दोनों को रिएक्ट करवाया और ये बड़े धीरे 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 आराम आराम से रिएक्ट कर रही है, और रिएक्ट करने के बाद में ये प्रोडक्ट बनाती है सी और डी, समझ रहे हैं। तो जो प्रोडक्ट ये बनाते हैं सी और डी, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, आवर्स लग सकते हैं, घंटे लग सकते हैं, दिन लग सकते हैं, इसके अलावा वीक लग सकते हैं या फिर महीने लग सकते हैं या फिर स्टूडेंट्स ईयर भी लग सकते हैं। इतना लंबा प्रोसेस होता है ये, समझे। तो चलिए इनको लिखते हैं, उनके एग्जाम्पल भी देखते हैं फिर। तो देखिए स्टूडेंट्स आपके सामने है fast reaction की डेफिनेशन। क्या है fast reaction? The reaction in which the reactants convert into the product very fastly, तुरंत हो जाते हैं। This reaction is called fast reaction. जैसे कि H C L plus N A O H और मिलता मिलके बनता है एन ए जुड़ जाता है सी एल के साथ में और एच जुड़ जाता है ओ एच के साथ में, तो एच टू ओ। नेक्स्ट देखिए everyone, A G N O three plus H C L, जो ए जी है वो तो सी एल के साथ में जुड़ जाता है ए जी सी एल, और एन ओ थ्री है वो एच के साथ में जुड़ जाता है, तो यहाँ पर एच टू ओ नहीं आता है, एच एन ओ थ्री आता है स्टूडेंट्स, समझे। इस तरह से ये रिएक्शन हो जाती है फास्टली। अब देखते हैं slow reaction. The reaction in which the reactants convert into the product very slowly, this reaction is called slow reaction. जैसे कि स्टूडेंट्स आपने देखा होगा लोहे पर जंग लगती है, उसे हम कहते हैं स्टूडेंट्स इंग्लिश में कोरोजन। आप याद कर लीजिए कोरोजन यानी कि जंग लगना।
ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स जंग लगता है उसको हम लोग कोरोजन बोलते हैं। और आपको ये तो पता ही होगा कि जंग एक दिन दो दिन में नहीं लगती। अगर कोई लोहे पर आप रेगुलरली पानी डाल रहे हो तब जाकर उस पर जंग लगती है। तो लोहे के साथ में पानी का जो रिएक्शन होता है इसमें सालों लग जाते हैं। तो देख लीजिए, हम एक ऐसी ही रिएक्शन आपके सामने ले रहे हैं, F E plus oxygen, F E मतलब कि आयरन यानी कि लोहा, और फिर यहाँ पर ऑक्सीजन है, ओ टू का मतलब और एच टू ओ का मतलब है वाटर। आप लिख लीजिए। तो देखिए F E plus O two plus H two O, और इससे हमें मिलता है F E two O three dot three H two O. इसे हम कहते हैं corrosion of iron. Corrosion of iron का फॉर्मूला ये है, अगर आपसे डायरेक्टली पूछता है कि what is the formula of corrosion of iron, तो F E two O three dot three H two O. अब ये रिएक्शन हमारे पास में आ गई स्टूडेंट, तो चलिए इसको हम लोग सबसे पहले बैलेंस करते हैं। यहाँ देखिए ऑक्सीजन कितना है, थ्री ऑक्सीजन एंड थ्री इधर ऑक्सीजन, तो सिक्स ऑक्सीजन हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कितना है, टू दिख रहा है मुझे। अगर मैं आगे थ्री लगा दूं तो यहां देखिए यहां हो गया सिक्स ऑक्सीजन, यहां कितना है थ्री एंड थ्री ऑक्सीजन इधर की तरफ है स्टूडेंट्स। अब देखिए स्टूडेंट्स, हम H को करते हैं यहाँ पर बैलेंस, यहाँ पर एच टू है और यहाँ पर एच सिक्स है, समझ रहे हैं आप बात को। तो अब क्या करेंगे, हम H को बैलेंस करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर H को बैलेंस करने के लिए हमने सिक्स लगा दिया। इससे क्या हुआ, यहाँ पर सिक्स लगाने के बाद में सिक्स एच टू मतलब कि एच, एच की वैल्यू हो गई ट्वेल्व, समझ रहे हैं। यहाँ तो एच कितना है, सिक्स ही है, तो यहाँ पर भी ट्वेल्व होना जरूरी है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री थ्री जा सिक्स तो है ही, सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू, यहाँ पर भी ट्वेल्व हो गया। अब क्या किया स्टूडेंट्स, यहाँ पर एफ ई फोर हो गए तो यहाँ पर भी फोर कर दिया। बैलेंस करने के लिए अलग से लेक्चर रखेंगे, आप टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। इसको बैलेंस हमने करना देख लिया है यहाँ पर। अब देखते हैं students reversible and irreversible reaction की क्या होती है। हमने सीखा था पुराने वाले लेक्चर्स में कि इस तरह का साइन अगर आपको देखने को मिलता है तो रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। पहले समझिए स्टूडेंट्स, ऐसी रिएक्शन जो मतलब कि इधर से इधर भी चली जाए, कि ए प्लस बी से सी प्लस डी प्रोडक्ट भी बन जाए और सी प्लस डी से वापस से ए प्लस बी भी बन जाए, तो ऐसी रिएक्शन होती है स्टूडेंट्स रिवर्सिबल रिएक्शन। और ऐसी रिएक्शन जो सिर्फ ए प्लस बी से सी प्लस डी ही बनाए, वापस कभी नहीं आए। जैसे कि दूध से दही बन गया तो दही बन ही गया, दही से कभी दूध बन नहीं सकता, समझ रहे हैं आप। लेकिन रिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है कि वाटर से आइस बन गई तो यस आइस से वापस से वाटर बन सकता है, समझ रहे हो आप। तो ये होती है रिवर्सिबल रिएक्शन। चलिए इनके बारे में लिख लेते हैं। The reaction in which the reactants react to form product, react करके प्रोडक्ट बना लेते हैं, एंड ऑल्सो प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो रिएक्ट टू फॉर्म रिएक्टेंट, जो प्रोडक्ट होते हैं वो रिएक्ट करके वापस से रिएक्टेंट बना लेते हैं। This reaction is called reversible reaction. Note आता है फिर कि this reaction takes place, this reactions, यहाँ रिएक्शन कर लीजिए या फिर एस यहाँ पर करते हैं आप, ये रिएक्शंस प्लूरल हो गया, एस अगर आप यहाँ लगाते हैं तो, तो यहाँ पर यहाँ से आपको एस हटाना पड़ेगा students. This reactions take place in both direction, दोनों तरफ चलती है, इधर भी चलेगी और इधर भी चलेगी, समझे स्टूडेंट्स। इसके बाद हम देखते हैं रिवर्सिबल रिएक्शन स्टूडेंट्स।
ये देखिए रिवर्सिबल रिएक्शंस की बात करते हैं तो रिवर्सिबल रिएक्शन कौन सी होती है? जो A plus B अगर हमने दो एलिमेंट ले लिया तो C plus D बन गया और C plus D से A plus B भी बन सकता है। जैसे कि एग्जांपल दिया है A plus B से C plus D बन गया और C plus D से A plus B भी बन गया। ठीक है, एक एग्जांपल आप ये लिख सकते हैं कि N two plus three H two, इससे बनेगा टू एन एच थ्री और टू एन एच थ्री से वापस से N two plus three H two भी बन सकता है। एवरीवन देखते हैं हम लोग irreversible reaction. The reaction in which the reactants react to form product, this reaction takes place in one direction only. जो रिएक्टेंट्स हैं वो क्या करते हैं, रिएक्ट करके प्रोडक्ट तो बना लेते हैं, लेकिन सिर्फ एक ही डायरेक्शन में चलती है ये रिएक्शन, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इरिवर्सिबल रिएक्शन कहा जाता है। जैसे कि ए प्लस बी आपस में रिएक्ट करेंगे तो सिर्फ सी प्लस डी बनाएँगे, ये वापस से रिवर्स नहीं जा सकती। जैसे कि C plus O two is equal to C O two. समझ गए स्टूडेंट्स? इस रिएक्शन को हम बोलते हैं coal burns in air. Coal burns का मतलब होता है B U R N S, burns का मतलब होता है कि कोयला, कोयला मतलब कि आप पेट्रोल समझ लो इसको, कि पेट्रोल है, पेट्रोल में कार्बन है और वो ऑक्सीजन में मिलके धुआँ बना दिया। आप गाड़ी चलाए तो ऑक्सीजन में मिला और धुआँ बन गया, तो अब धुआँ बन गया एक बार तो अब वो धुआँ वापस से पेट्रोल नहीं बन सकता, इस कारण से यह हो गई इरिवर्सिबल रिएक्शन। समझे स्टूडेंट्स? इस पे क्वेश्चन किस तरह से आता है कि what is meant by reversible reaction. तो ये रिवर्सिबल रिएक्शन का मटेरियल जो अभी अभी हमने पढ़ा था वो आपको इसमें लिखना पड़ेगा। और ऐसे ही आपसे पूछ सकता है कि what is meant by irreversible reaction, तो उसमें भी आपको ये चीज लिखनी पड़ेगी स्टूडेंट, समझे? दो क्वेश्चन बन गए आपके। नेक्स्ट देखते हैं Oxydation एंड Reduction क्या होता है। स्टूडेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Oxydation एंड Reduction, जब तक केमिस्ट्री पढ़ोगे जब तक याद आता रहेगा। देखिए सिंपल सी बात होती है स्टूडेंट्स कि Oxydation का जो मतलब होता है, मतलब कि प्लस ऑक्सीजन, कि ऑक्सीजन का ऐड होना Oxydation है और स्टूडेंट्स ऑक्सीजन का निकलना मतलब रिमूवल होना Reduction है। आप तो ये याद रख लो बस, बाकी इसकी डेफिनेशंस खूब सारी हैं, लेकिन मेन डेफिनेशन यही है कि ऑक्सीजन जुड़ेगी तो Oxydation है और ऑक्सीजन निकलेगी तो Reduction है। चलिए देखते हैं definition. The combination of oxygen is called Oxydation, बस इतनी सी है। जैसे कि मैंने एक, एक रिएक्शन ली two M G plus O two, तो एम जी में ओ को ऐड किया तो क्या बना यहाँ पर M G O. Two M G O का मतलब है मैग्नीशियम ऑक्साइड। फिर लिया मैंने सल्फर और उसके अंदर ओ टू को ऐड किया तो ये बना S O two, sulphur dioxide. समझे स्टूडेंट्स? वैसे Reduction क्या होता है? The removal of oxygen from the substance, substance के अंदर से ऑक्सीजन का निकलना क्या कहलाता है? Reduction कहलाता है। जैसे कि ये मेरे पास में एक एलिमेंट था और इसके अंदर से ओ को निकाल दिया, एक कितने ऑक्सीजन है यहाँ पर? थ्री टू जा सिक्स ऑक्सीजन है, तो सिक्स में से थ्री को निकाल दिया स्टूडेंट्स। तो देखिए ऑक्सीजन निकल गया इसमें से पूरा ही पूरा का पूरा, मतलब पूरा ही निकाल दिया, थ्री निकाला, पूरा का पूरा ही निकाल दिया, तो टू के सी एल तो यहाँ बच गया और थ्री ओ टू यहाँ पर निकाल दिया स्टूडेंट्स। तो ऑक्सीजन रिमूव हो गया, इसलिए ये क्या है, Reduction Reaction है। अब देखिए हमारे पास में बहुत सारे डेफिनेशंस होती हैं Oxydation और Reduction की, हम समझते हैं कि क्या-क्या होती है, लेकिन उससे पहले हम लोग क्वेश्चन देखेंगे कि what is meant by Oxydation and Reduction. तो आपको आ सकता है एक नंबर दो नंबर में कि बताइए Oxydation और Reduction क्या होता है। तो अभी जो मैंने आपके सामने दिखाया आपको यही लिखना है वहां पर। देखिए ये वाला Oxydation तो ये होता है और Reduction ये होता है, अगर छोटा क्वेश्चन आता है तो। लेकिन अगर बड़ा आता है कि what is meant by Oxydation and Reduction, छह नंबर का, तीन नंबर का, पांच नंबर का, जहां पर आपको बड़ा लिखना है, तो वहां के लिए स्टूडेंट्स हमारे पास में ये बड़ा क्वेश्चन है। इसको समझते हैं, देखिए कि Oxydation क्या होता है और Reduction क्या होता है। डिफरेंस भी कह सकते हो आप और बड़ा क्वेश्चन भी कह सकते हो, ठीक है एवरीवन। तो आपको क्या करना है, जिधर जो चीज मैं इधर लिखूंगा ना स्टूडेंट्स, उसका उल्टा आपको इस तरफ लिखना है Reduction में। तो आप सिर्फ ऑक्सीजन याद, Oxydation याद कर लेना, आपको Reduction अपने आप याद हो जाएगा स्टूडेंट्स। समझ में आई आपकी बात? तो आपको दोनों तरफ याद करने की जरूरत नहीं है। चलिए देखते हैं पहली डेफिनेशन सेम टू सेम जो अभी अभी हमने पढ़ी थी कि combination of oxygen is called Oxydation. Oxygen का जुड़ना Oxydation होता है। इधर की तरफ लिखेंगे removal of oxygen from the substance is in reaction is called Reduction. चलिए पहला पॉइंट याद हो गया। यहां ऑक्सीजन कंबाइन हो रही है, समझ रहे हो, ऑक्सीजन जुड़ रही है, तो जहां ऑक्सीजन जुड़ती है तो हाइड्रोजन निकलती है। तो सेकंड हो जाती है स्टूडेंट्स इसकी डेफिनेशन कि removal of hydrogen is called Oxydation, कि हाइड्रोजन का रिमूव होना भी क्या होता है, Oxydation होता है। एच टू ओ और यहां से हाइड्रोजन अलग कर दिया और ओ टू अलग कर दिया। देखिए ओ टू है वो हाफ निकलेगा, तभी तो बैलेंस होगा ना, हाफ मल्टीप्लाई बाय टू तो कितना ओ, एक ओ, यहां भी एक, यहां भी एक, यहां एच टू एच टू, समझे। तो हाइड्रोजन का निकलना भी क्या होता है, Oxydation होता है। तो यहां पर हाइड्रोजन का जुड़ना ऑक्सीडे ये Reduction होता है। जैसे कि एच टू के अंदर सी एल टू जुड़ गया और जुड़ने के बाद में टू एच सी एल बन गया, ठीक है स्टूडेंट्स। थर्ड देखिए, बड़ा ही अच्छा क्या कहता है ये वाला पॉइंट, ये समझिए पहले स्टूडेंट्स। जब हमारे पास में कोई भी चीज होती है, यानी कोई सब्सटेंस होता है, जैसे कि के आई है या फिर एच टू ओ है, तो स्टूडेंट्स ये दो चीजों के अंदर टूटता है। अगर मुझे के आई को तोड़ना है तो ये टूटेगा के प्लस और आई माइनस, समझे हो आप। हर एलिमेंट टूटता है इस तरह से, जैसे कि ये टूटेगा H plus and O H minus. तो स्टूडेंट जिस पे पॉजिटिव आता है इसको हम पॉजिटिव आयन कहते हैं, और जिसके ऊपर नेगेटिव आता है इसको हम लोग नेगेटिव आयन कहते हैं। और एक नाम और है स्टूडेंट्स इसका, इलेक्ट्रोपॉजिटिव। आप याद रख लीजिए इसको क्या कहते हैं हम लोग, इलेक्ट्रो पॉजिटिव कहते हैं, और स्टूडेंट्स इसको कहते हैं इलेक्ट्रो नेगेटिव।
समझे? इस तरह की बात होती है एवरीवन। तो देखिए स्टूडेंट्स, जब किसी रिएक्शन में इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट निकल जाता है, रिमूव हो जाता है, तो वो भी ऑक्सीजन हो, Oxydation होता है। The reaction in which the removal of electropositive element takes place from the substance is called Oxydation. समझो, अपनी मर्जी से भी लिख सकते हो, जैसे कि ये टूटेगा के प्लस और आई माइनस में। तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर के प्लस को निकाल दिया इसने, इस एलिमेंट ने क्या करा, के प्लस को निकाल दिया कि तू निकल जा और किसी और के साथ जुड़ जा, तो ये के प्लस निकल गया इसके अंदर से, तो आई अलग हो गया देखिए, और के प्लस निकल गया और जाके सी एल के साथ जुड़ गया, तो ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव को इसने निकाल दिया, इसलिए ये भी क्या होती है, Oxydation होती है। सिमिलरली इसका उल्टा होता है स्टूडेंट्स यहाँ पर कि यहाँ पर जो है इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जुड़ जाते हैं, समझ रहे हैं आप, इधर की तरफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जुड़ जाते हैं किसी के अंदर, तो वो होता है Reduction. जैसे कि इसका एग्जाम्पल देखिए, एक M G plus C L two, M G क्या है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है और जुड़ जाएगा सी एल के साथ में, तो यहाँ बन जाएगा students M G C L two. ये इसका एक एग्जाम्पल हो जाता है। चलिए एक चीज और देखते हैं। अब इसमें इलेक्ट्रोपॉजिटिव निकला है, इसका मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव आया है, समझ रहे हो। तो फोर्थ वाला जो पॉइंट है वो क्या कहता है कि the reaction in which the combination of electronegative, electronegative का जुड़ना Oxydation होता है स्टूडेंट्स। तो M G C L two, electronegative कौन सा है, सी एल है, इलेक्ट्रोनेगेटिव सी एल है स्टूडेंट्स। तो सी एल को ऐसे कैसे एम जी में ऐड कर दिया तो बन गया M G C L two. समझे आप मेरी बात को? तो ये हो गया इलेक्ट्रोनेगेटिव का, और यहाँ क्या होगा स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रोनेगेटिव निकल जाएगा। The reaction in which the removal of electronegative element takes place, the, the substance are called reduction reaction. तो इसके अंदर क्या होगा, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो, I mean मैं क्या कह रहा हूँ, इलेक्ट्रोनेगेटिव जो है, जैसे कि इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है, सी एल है, सी एल नेगेटिव में होता है, तो ये निकल गया, इसका रिमूवल हो गया, देखो अलग से निकल गया, और एफ ई के साथ में यहाँ पर सी एल जो है तीन था पहले, अब यहाँ से एक निकल चुका है, यहाँ यहाँ चला गया, निकल गया, और फिर बाकी बैलेंस करेंगे यहाँ टू टू टू, तो वो बैलेंस हो जाएगा। तो निकला है वहां पर क्या होगा, Reduction होगा स्टूडेंट्स। इसका लास्ट पॉइंट देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास में नेक्स्ट जो पॉइंट है ये बड़ा ही अच्छा पॉइंट है, इस चीज को समझिएगा आप स्टूडेंट्स। जब कोई एलिमेंट हमारे पास में होता है, सपोज एन है, और इसमें से अगर मान लो एटम निकल रहा है, इसमें से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, मतलब कि प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन इसमें से निकल रहा है, जैसे कि एक प्रोटॉन निकाला तो मैंने आपको पहले ही बताया है इसमें पॉजिटिव साइन आ जाएगा, समझ रहे हैं। अगर इसमें से दो निकाल रहे हो तो आ जाएगा एन ए प्लस टू, और अगर मान लीजिए कोई एलिमेंट अपने अंदर ले रहा है, जैसे कि Cl है, तो Cl अगर अपने अंदर ले रहा है एक इलेक्ट्रॉन को, तो वो उसके ऊपर आ जाएगा Cl minus, Cl minus. तो जो लेता है वो तो नेगेटिव हो जाता है और जो देता है वो पॉजिटिव हो जाता है। ये बात आप याद रखें। तो स्टूडेंट्स क्या कहता है ये हमारा फिफ्थ जो पॉइंट है, ये वाला देखिए पहले कि those reaction in विच, चलिए पहले समझाता हूं आपको कि जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकाल देता है उसको हम Oxydation कहते हैं। देखिए Na है, Na में से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो ये रिएक्शन कैसी हो गई, Oxydation Reaction हो गई। Fe है, अपने अंदर से एक Fe निकाल देगा, एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, तो ये कैसी हो गई स्टूडेंट्स, Oxydation Reaction हो गई। सिमिलरली ये इसका उल्टा हो जाएगा Reduction, कि जो एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को लेता है अपने अंदर वो Reduction होता है। जैसे कि Cl है, Cl एक एलिमेंट को लेता है और ले, ले लेता है तो इस पे माइनस आ जाता है, और ये कैसी रिएक्शन होती है, Reduction Reaction होती है स्टूडेंट्स। समझ गए? तो ये आप पांच जो है डेफिनेशंस Oxydation और Reduction की, ये आपको याद होनी चाहिए बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छे से याद कीजिए, रोज याद कीजिए, तभी जाकर दिमाग में बैठेगी स्टूडेंट्स, एक बार में बात नहीं बनेगी। और बोर्ड पूछता है इनमें से अच्छे खासे क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट भी है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स हम लोग redox reaction, it is a very very important. मैं बताऊं आपको कि इसे हम कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन या फिर Oxydation Reduction Reaction, दोनों नाम इसी के हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स ये क्या होती है, ये एक ऐसी रिएक्शन होती है जिसके अंदर Oxydation और Reduction दोनों एक साथ होते हैं। वो रिएक्शन क्या होती है स्टूडेंट्स, रिडॉक्स रिएक्शन या फिर Oxydation Reduction Reaction होती है। तो डेफिनेशन क्या होगी, the reaction in which the oxidation and reduction occur together, एक साथ होती है, अकर यानी होता है होना, ठीक है। This reaction is called Oxidation Reduction Reaction. जैसे कि एक रिएक्शन है F E two O three plus three C O two F E और थ्री सी ओ टू। देखिए स्टूडेंट्स यहां पर देखिए आप, ऑक्सीजन इसके साथ था, अब यहां से ये वाला जो एलिमेंट बना उसमें ओ निकल गया, इसका मतलब क्या हो गया, निकलना Reduction हो गया साहब, तो इसके ऊपर लिख दिया मैंने Reduction. लेकिन ये वाला जो एलिमेंट था इसके पास में ओ एक ही है अभी, आफ्टर रिएक्शन क्या हो गया, इसके पास में ओ एक और आ गया, तो इसके पास ओ आ गया ना, ओ का कॉम्बिनेशन हो गया, तो मैं इसको लिखूंगा Oxydation. समझ रहे हैं स्टूडेंट्स? तो ये इस तरह से हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। इन नोट्स को लिखिए और याद कीजिए स्टूडेंट्स, याद नहीं करेंगे तो काम नहीं चलेगा। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर और बात करेंगे आपसे न्यूट्रलाइजेशन के बारे में, पहले भी आपको बता चुका हूं, और Catalyst के बारे में भी हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और मे बी कोशिश करेंगे कि अगले लेक्चर में इसको खत्म कर दें। आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स, आज के लिए ऑल the best.